तो आज हम इस DERIVATION को समझेंगे, that is electric potential due to dipole at its axial point. ठीक है, बाकी जो DERIVATIONS है आपको Playlist में मिल जाएंगे, चेक कर लेना। तो हम लोग एक काम करते हैं, वीडियो को शुरू करने से पहले थोड़ा बेसिक्स को समझ लेते हैं, ठीक है, तब जाके अच्छे से फील आएंगे। एक्चुअल में कहानी क्या है, लेट्स से एक चार्ज है, उस चार्ज से थोड़ी सी दूरी पे यहाँ पे कितना Potential होंगे उसको हम लोग निकल सकते हैं with the help of this formula. यहाँ पे के की वैल्यू क्या है, one by four pi epsilon naught, इसका वैल्यू मालूम है newton metre square coulomb inverse square, ठीक है, ऐसा यूनिट। तो इस चार्ज की वजह से यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड इतना है, अगर ये चार्ज नेगेटिव होंगे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कितना होंगे, K negative Q by R. Fine, clear है। अभी देखो electric potential due to dipole at axial point, तो बेसिकली dipole की वजह से electric potential मिलेंगे कहाँ कहाँ पे, तीन पॉइंट्स पे। एक है axial पॉइंट, इस पॉइंट का नाम है axial पॉइंट क्योंकि ये पॉइंट एक्सिस पे है, है ना, तो dipole की ये एक्सिस है, एक्सिस पे इस पॉइंट को रखा because of that axial point. फिर ये जो लाइन है, इस लाइन को हम बोलेंगे इक्वेटर या तो आप परपेंडिकुलर बाइसेक्टर भी बोल सकते हो। तो इस लाइन में हमने इस पॉइंट को लिया बिकॉज ऑफ दैट ये इक्वेटोरियल पॉइंट, ठीक है, यहाँ पे इक्वेटोरियल पॉइंट। फिर एट एनी पॉइंट इसका मीनिंग क्या हुआ, except equatorial point and axial point कहीं पे भी आप पॉइंट ले लो, एक यहाँ पे ले सकते हो, यहाँ पे है ना, तो मैंने यहाँ पे लिया, तो इस पॉइंट पे Potential कितना होंगे, you can find it with the help of this formula, ठीक है। तो आज के लेक्चर में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे कितना Potential होंगे यानी axial पॉइंट पे कितना Potential होंगे उसको डिराइव करेंगे, यानी इस फॉर्मूला को डिराइव करेंगे। यहाँ पे P का मीनिंग क्या है, dipole मोमेंट, ठीक है। एकदम बेसिक से अच्छे से देखेंगे हम लोग चीजों को, तो आप लोग इसको थोड़ा सा नोट करके रखो, ठीक है। मैं इसको मिटा देता हूँ, ओके। तो मैं यहाँ पे फॉर्मूला लिख के रखता हूँ, ये that is K P by R square, ठीक है, ये है फॉर्मूला, इसको डिराइव करना है हमें, ओके। ध्यान से देखना, ये जो पॉइंट है ये पॉइंट dipole से कुछ दूरी पे होंगे, यानी dipole से मतलब dipole के सेंटर से। लेट्स कंसीडर यहां से यहां तक जो डिस्टेंस है दैट इज आर, ठीक है, और dipole की जो लेंथ होंगे यहां से यहां तक, इसको हमने ए कंसीडर किया, एल भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, इसको हमने ए किया। तो बेसिकली सेपरेशन डिस्टेंस कितना हुआ, ट्वाइस ए, ठीक है। अभी देखो अगर एक चार्ज है, उस चार्ज से थोड़ी सी दूरी पे हमें क्या मिलेंगे, Potential मिलेंगे, है ना। तो यहाँ पे ये जो माइनस क्यू चार्ज है इसकी वजह से इस पॉइंट पे Potential मिलेंगे, कितना मिलेंगे, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं वी माइनस, ठीक है। वी माइनस क्या है, electric potential, okay, due to minus Q charge, ठीक है। तो इसका वैल्यू कितना होंगे, that will be equal to K Q by R, लेकिन ऐसे लिखने से गलत होंगे। क्यों? क्योंकि देखो ये जो चार्ज है यहाँ से थोड़ी सी दूरी पे, आर डिस्टेंस दूरी पे हमें Potential चाहिए। फॉर्मूला है क्या, के क्यू बाय आर, ठीक है। तो देखो हमें इस पॉइंट से चार्ज की डिस्टेंस लेना है इस फॉर्मूला में, है ना। नीचे जो ये आर है, ये आर क्या है, चार्ज से पॉइंट की डिस्टेंस। यहाँ पे भी हमें इस चार्ज की वजह से यहाँ पे Potential चाहिए, बिकॉज ऑफ दैट हमें इस डिस्टेंस को लेना होगा। कितना होंगे ये डिस्टेंस, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक ए है, यहाँ से यहाँ तक आर है, देख पा रहे हो। तो बेसिकली आप लिखोगे आर प्लस ए, तो यहाँ पे आर की जगह पे लिखोगे आर प्लस ए, अभी करेक्ट होंगे, ठीक है। फिर ऊपर क्या है, ये माइनस क्यू है, तो यहाँ पे माइनस क्यू है, बिकॉज ऑफ दैट यहाँ पे भी माइनस क्यू लिखना होगा, ओके। तो बेसिकली आप लिखोगे माइनस के क्यू बाय आर प्लस ए, ये हुआ करेक्ट फॉर्मूला, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है, जो V पॉजिटिव है, let's consider V positive is the electric potential, okay, due to, due to plus Q charge, ठीक है। तो V पॉजिटिव को क्या लिखोगे आप, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, V positive can be written as K Q by, यहाँ पे क्या लिखोगे, यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है, तो कैसे कितना लिखोगे, ये आर माइनस ए लिखोगे, है ना। तो आर से इतना सा माइनस कर दो, फिर आपको इतना सा मिल जाएंगे, तो that is equal to R minus A, ठीक है। इस चार्ज से इस पॉइंट की डिस्टेंस इतना है, ओके। तो आप लिखोगे आर माइनस ए, फाइन। तो अभी देखो यहाँ पे टोटल Potential कितना होंगे, दोनों Potential को ऐड करना होगा, है ना। तो total potential V can be written as V minus फिर प्लस लिखोगे V प्लस, ठीक है। दोनों को ऐड कर दिया, तो V माइनस की वैल्यू कितना है, इतना, ठीक है। तो आप लिखोगे, एक काम कर सकते, इसको पहले भी लिख सकते हैं, के क्यू आर माइनस ए लिखा, फिर माइनस के क्यू फिर आर प्लस ए लिखा, ठीक है। तो मैंने क्या किया, V प्लस को पहले लिखा और V माइनस को बाद में। देख लो क्लियर है कि नहीं, यस इजी है। तो V is equal to this much. अभी इसको कैलकुलेट करना है, कैसे करोगे इसको कैलकुलेट, के क्यू को कॉमन ले लो, है ना। आपको क्या मिलेंगे, आर माइनस ए फिर minus one by R plus A, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, एलसीएम लेना है, है ना। दोनों का एलसीएम लोगे कितना आएंगे, एलसीएम मतलब मल्टीप्लाई कर दो दोनों को, ठीक है। इस तरह से मल्टीप्लाई किया, फिर यहाँ पे वन इंटू दिस मच होंगे, ठीक है। आर प्लस ए मिलेंगे, माइनस है ये माइनस, फिर one into this much, okay, R minus A लिखोगे। क्लियर है यहाँ तक? के क्यू फिर क्या लिखोगे, यस अभी देखो ब्रैकेट को तोड़ना है, हमें मिलेंगे ए आर प्लस ए, है ना, फिर क्या मिलेंगे minus R plus A, clear है। अभी A minus B into A plus B एक फॉर्मूला है ना, फॉर्मूला कौन सी है, A square minus B square is equal to A minus B A plus B, ठीक है। तो इस फॉर्मूला की मदद से हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, R square minus A square, ठीक है। देख लो एक बार क्लियर है कि नहीं। यस, इजी है। अभी देखो नेक्स्ट स्टेप में ये जो आर है दोनों कैंसिल होंगे, ओके, के क्यू, तो हमें क्या मिलेंगे, ट्वाइस ए, है ना, ट्वाइस ए, फिर नीचे R square minus A square मिलेंगे। क्लियर है। तो वी की वैल्यू इतना सा आ गया। अभी ध्यान से देखना, एक कॉन्सेप्ट है दैट इज dipole मोमेंट। तो dipole मोमेंट की डायरेक्शन होंगे negative charge to positive charge, ठीक है। और dipole मोमेंट की जो सिंबल है that is capital P and this is equal to charge into separation distance. तो सेपरेशन डिस्टेंस कितना है, ट्वाइस ए, ओके। ये जो dipole है दोनों चार्जेस के बीच में जो सेपरेशन डिस्टेंस है ट्वाइस ए, और दोनों में से एक चार्ज ले लो क्यू, ठीक है। तो Q into twice A can be written as dipole moment and that is capital P। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो Q into twice A, इसको आप क्या लिखोगे, इसको आप लिखोगे K, फिर यहाँ पे P divided by R square minus A square, ठीक है। तो ये है फॉर्मूला, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग एक स्पेशल कंडीशन लेके इसको थोड़ा सा और मॉडिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग इसको नोट करके रखो, उसके बाद मॉडिफाइड फॉर्मूला को देखते हैं, है ना, इजी है। तो अगर हम ये जो पॉइंट है उस पॉइंट को सपोज मैंने बहुत दूर लेके गया, ठीक है, तो ये जो पॉइंट है इस पॉइंट को बहुत दूर लेके गया, तब क्या होंगे, ये जो आर है आर विल ऑल्सो इंक्रीज, है ना। तो R will be very very greater than A, ठीक है, क्योंकि ये जो ए है जितना है पहले उतना ही रहेंगे, है ना, लेकिन आर क्या होंगे, चेंज होंगे क्योंकि इस पॉइंट को दूर लेके गया। तो बेसिकली अगर इस टाइप का कंडीशन है R is very very greater than A, उस केस में आप ए को नेग्लेक्ट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे ये जो वी के फॉर्मूला है V is equal to, अगर ए को नेग्लेक्ट करोगे यानी इसकी वैल्यू जीरो कर दोगे तो आपको क्या मिलेंगे, K P by R square, ठीक है, आपको मिलेंगे K P by R square. ये हुआ फाइनल फॉर्मूला आफ्टर मॉडिफाइंग, ठीक है। तो के की वैल्यू आप लिख सकते हो, है ना, के की वैल्यू क्या है one by four pi epsilon naught, फिर यहाँ पे capital P divided by R square, ठीक है। ये हो गया फॉर्मूला, ओके, इजी है, है ना। दो दिन में प्रैक्टिस करना आराम से होंगे। ये BOARD EXAM के लिए सच में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से नोट करना और प्रैक्टिस करना, ठीक है। तो हम लोग नेक्स्ट क्लास में electric potential due to dipole at its equatorial point समझेंगे, फिर एनी पॉइंट वाला जो डिराइवेशन है उसको समझेंगे, है ना। तो बाकी DERIVATIONS आप लोग देख लेना, ऑल DERIVATIONS करके एक Playlist है, वहाँ पे मैंने हर एक DERIVATIONS को समझाया, ठीक है, जो BOARD EXAM के लिए नेसेसरी है, है ना। तो एक काम करना, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक भी करना, शेयर करना, है ना। तो मैं भी मेहनत कर रहा हूँ, आप भी थोड़ा सा मेहनत कर लो चैनल को सब्सक्राइब करके, ठीक है। Thank you.